नमस्कार प्यारे साथियों, neet update 2024 की इस लेटेस्ट वीडियो में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी एनटीए की ऑफिशियल आधिकारिक वेबसाइट पे आ चुके हैं और आज हम आपके सारे डाउट्स क्लियर करने वाले हैं। क्या neet रद्द हो गई है? अगर ये रद्द नहीं हुई है तो प्यारे साथियों, इसकी काउंसलिंग अभी तक स्टार्ट नहीं हुई। क्या इस प्रवेश परीक्षा को रद्द किया जा सकता है? तो प्यारे साथियों, लगातार दो चार दिन से आप कमेंट कर रहे हैं कि अगर सर neet रद्द नहीं हुआ है तो इसकी काउंसलिंग स्टार्ट क्यों नहीं हो पा रही है। तो प्यारे साथियों, आपको बता दूं कि आपके जो केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान है, उन्होंने हाल ही में एक जो फैसला दिया था, एक जो बयान दिया था, उसमें दोस्तों उन्होंने साफ कहा था कि neet की जो काउंसलिंग जो जल्द ही स्टार्ट होगी और अगस्त के फर्स्ट वीक में आपकी जो है काउंसलिंग स्टार्ट होने वाली है, सो आप अपने डॉक्यूमेंट तैयार कर लेवें। वहीं दोस्तों एक बड़ी खबर ये है कि neet को जो है सुप्रीम कोर्ट ने एक जो है विद्यार्थियों के खिलाफ जाके एक फैसला दिया था कि neet को जो दोबारा कंडक्ट नहीं करवाया जाएगा। वहीं दोस्तों सुप्रीम कोर्ट तो क्या काफी सारी ऐसी जांच एजेंसी या एसओजी जो टीम है वो दोस्तों neet जो है लीक के जो अभी तक सभी सबूत जुटा रही है, इसीलिए जो है वो काउंसलिंग को स्टार्ट नहीं कर पा रही है। बल्कि सुप्रीम कोर्ट ने दोस्तों फैसला तो एक दे दिया था कि neet को रद्द नहीं किया जाएगा। वो दोस्तों इसीलिए दिया था कि मीडिया हो गई, जनता हो गई, दोस्तों सबका काफी ज्यादा जो है दबाव था, क्योंकि पहली बार इतना समय जो neet के अंदर लगा है तो जनता का दबाव था, इसीलिए दोस्तों और उनको पुख्ता सबूत जो टाइम पे नहीं मिल पाए, इसीलिए उन्होंने एक फैसला दिया कि neet को जो दोबारा कंडक्ट नहीं करवा जाएगा। पर दोस्तों अभी तक भी इसके ऊपर जांच जो है बहुत ही गहन तरीके से चली रही, चल रही है। अगर जांच में कोई भी ऐसा फ्रॉड बड़ा जो सामने आ जाता है तो दोस्तों ये फैसला जो है चेंज भी हो सकता है, क्योंकि काफी सारे दोस्तों अपन जो फैसले देखते ही हैं, जो विद्यार्थी सरकारी नौकरी लग जाते हैं और वो ज्वाइन भी कर लेते हैं, चार पांच साल की सैलरी भी ले लेते हैं, उसके बाद भी दोस्तों उस भर्ती को रद्द कर दिया जाता है और उनसे जो पूरी सैलरी वापस वसूल की जाती है। वहीं दोस्तों आपकी neet जो रद्द हो चुकी है और इसका जो काउंसलिंग अगस्त में स्टार्ट हो जाएगी। और दोस्तों अगर आप भी neet 2025 क्लियर करना चाहते हैं और neet से जुड़ी सारी अपडेट सबसे पहले चाहते हैं तो प्यारे साथियों एक बार इस चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि neet से जुड़े सारी अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलती रहे। और दोस्तों अगर neet का जो नेक्स्ट 2025 का एग्जाम होता है तो दोस्तों उसमें ये जो चांसेस रह सकते हैं कि एक नए सिरे से उसका एग्जाम का आयोजन करवाया जाएगा, यानी वो जो ऑनलाइन भी हो सकती है। यानी इस बार तो दोस्तों ऑफलाइन थी, अपने को जो पेपर और पेन से परीक्षा का जो है आयोजन किया था और उसमें अपने भाग लिया था, लेकिन नेक्स्ट जो परीक्षा है वो दोस्तों सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के आधार पे भी आपका हो सकता है। सो प्यारे साथियों, आज के लिए धन्यवाद। मिलते हैं neet की बड़ी अपडेट में फिर से एक वीडियो के साथ। सो आज के लिए धन्यवाद, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।